Kitchen हमारे घर का सबसे important हिस्सा होती है यहां हमे comfort भी ज़ादा चाहिए यहां हमे storage भी ज़ादा चाहिए यहां में lighting भी अच्छी चाहिए यहां में color भी अच्छे चाहिए लिगा यह सारी चीज़ा आपस में साथ में लाना बड़ा मुश्कल हो जाता है जब आपकी किचन हो छोटी नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है भिनाज चोहान और आप देख रहे हैं 91 OMS जहांपर हम बाते करते रहतें इंटीरिस से लेटेर तो अगर आपको भी ऐसे चीज़ों में इंटरेस्ट है प्लस वो देखने में थोड़ी सी बड़ी भी लगेगी इस वीडियो में हम इन साथ टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं ये साथ टॉपिक ऐसे हैं जो अगर आपने अपना लिए तो आप अपने किचन को बेटर मैनेज भी कर पाओगे उसकी स्टोरिज कपैस्ट की बड़ा पाओगे और प्लस किचन देखने में थोड़ी बड़ी लगेगी सबसे पहले हम बात करेंगे किचन का कलर किस तरह का होने चाहिए फिर हम बात करेंगे टाइल्स की किचन की टाइल्स किस तरह की होनी चाहिए उसके बाद हम बात करेंगे gas stove यानि चूले की कि वो किस तरह को होना चाहिए और सबसे आखरी में हम बात करेंगे storage की कि ऐसे कौन करी चीज़ है जिनको लगा कर आप अपने kitchen की storage बढ़ा सकते हो लेकिन आगे बढ़ने से पर एक ज़रूरी सूचना ज़रूरी सूचना यह है कि अगर आप अपने गर का interior design करवाना चाहते हैं तो आप बेशक हमारे पास आ सकते हैं करना कुछ नहीं है नीचे description में लिंक दिया हूँ है WhatsApp का link है उसको click करो आप सीधे हमारे WhatsApp पे पहुच होगे वहाँ आपको जो भी काम करवाना है वो लिकर भिजदो हमारी टीम आपको call करेगी और बिल्कु गाइड कर देगी कि हम आपकी help किस किस तरह से कर सकते हैं शुरू करते हैं सबसे पहले आते हैं आपकी kitchen के color यानि उसके रंग पर एक बात का हमेशा द्यानों को अगर आपकी kitchen छोटी है वो ये rule है कि अगर आपकी kitchen है छोटी तो आपको हमेशा light color में जाना है अब ये light color भी दो तरह के हो सकते हैं या तो वो अगा monochromatic या होगा semi monoch monochromatic का मतलब है उपरी cabinet नीचली cabinet दोनो same color tone के होगे for example अगर उपर light grey लिया नीचे भी light grey उपर white लिया तो नीचे भी white लिया तो नीचे भी light beige लिया नीचे भी light beige इस तरह का monochromatic होगे लेकिन अगर आप ये थोड़ासा आपको बोरीन लगता है थोड़ासा interesting इसको बनाना उपर वाला हलका सा light beige हो जाएगा और नीचे भी dark beige हो जाएगा और इस तरह से आप कर सकते हैं कि उपर वाला दो tone हलका कर दिया नीचे वाला 2 tone heavy कर दिया दो tone dark कर दिया इसके पीछे का logic मैं आपको समझा देता हूँ logic बस इतना है कि जब भी आप बिलकुल अलग-अलग color ल इसलिए मैंने आपको खा कि या तो आप monochromatic theme में जाओ या आप semi monochromatic theme में जाओ इसमें भी आपको लेने है light colors दूसरी चीज ये भी आपको धिहां रखनी है कि आप color जो भी चुने light ही चुनेंगे जो आपने point देखी लिया है तो उसके बाद आपको ये भी देखने है कि वो हमेशा gloss finish में होना चाहिए अब finish कही तरह की आ सकती है उनमें मोटा मोटा दो तरह की finish होती है या तो gloss हो सकती है या matte हो सकती है या फिर आप acrylic की kitchen भी बनवा सकते है यानि acrylic sheet लग जाए कि आपके shutters की उपर और वो एक seamless look provide करेगी साथ ही में उसमें glossiness बहुत जाद होती है तो वो भी देखने है बहुत अच्छा है अगर आप laminate छोड़के acrylic की kitchen बनवाने के सोच रहे है तो मैं आपको एक suggestion दे देता हू acrylic sheet अगर आप लाने की सोच रहे हैं और सोच रहे हैं कार्पेंटर उसको चिपका देगा तो ऐसा please बिल्कुल मत करिएगा अगर आप जा रहे हो modular kitchen में यानि बाहर फैक्टर में आपकी kitchen बनने वाली है तो आप बेशक acrylic में जा सकते हो acrylic बहुत अच्छी लगते हैं देखने मे बिल्कुल जाईए लेकिन make sure कि आप घर में kitchen नहीं बनवा रहे हैं आप factory में बनवा रहे हैं चलो kitchen में जितने भी कारकस बनने वाले हैं जितने शटर बनने वाले हैं उनका color क्या लेने हैं वह आपका समझ आ गया अब बात करते है back splash tile की क्योंकि वो भी बेहत important सा होता है यानी 4 foot का एक tile लगेगा लंबे में अब ऐसे में partition बीच में कम आएंगे जितने कम partition आएंगे उतना ही मारे आखोग लगेगा कि एक seamless look आ रहे है उतना ही look देखने बड़ा लगेगा यहाँ पर आप चाहे तो ये भी कर सकते हैं आजकल एक tile आने लगे जो 8 foot लंबी और 9 foot च जिहान रखिए आपने ऊपर और नीचे का color अगर हलका कर दिया है बीच का color अगर हलका कर दिया तो kitchen देखने में ठीक है बड़ी तो लगी थोड़ी boring भी हो जाएगी इसलिए मैं recommend करता हूँ कि आप light patterns के साथ जाएं for example images देखिए कैसे पतली पतली धारियां से बनी हुई है इनको एक सतवारी finish भी कहा सकते हैं या फिर इस तरीक कई सारी finish दाती है जिसमें इन tiles में कुछ नो कुछ pattern बना होता है आप वो ले सकते हैं ऐसे करने से आप एक seamless look भी दे पाएंगे और साथी में आपके किसम थोड़ी boring ना होगी थोड़ी interesting ज़रूर हो जाएगी तब आज उसमें जाओ लेकिन वहाँ आपको हमेशा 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 हलका color लेना है हो सकी तो white ले लो white पर pattern बने हो चलेगा लेकिन white color साथ देखने बहुत अच्छी लगेगी और साथी साथ आपके जो kitchen बड़ी भी लगेगी तो quartz, nano और 15 mm की full body vitrified tile में से मेरी personal recommendation यह है कि अगर आप ए कि बड़ा heavy काम हो सकते है kitchen में तो आप quartz के साथ चले जाओ फिर आप time मत लेना तो जो first point तक यानि color वो हमने पूरी तरह कवर कर लिया है उमीद आपको सब समझा गया होगा अब चलते है next point मेर जो है cabinet का cabinet हमें किस तरह के लेने चाहिए normally kitchens में क्या होता है कि back plus side लगी यानि 2 foot की जगा आपको मिल गए उसके उपर से cabinet शिरू हो जाता है और उपर का area हम छोड़ देता है खाली change, art, engine, engine जैसी भी आपकी height उससे आप से उपर का area खाली छोड़ देता है अब ये area खाली छोड़ जाता है थाकि थोड़ा area look बन सके हाँ ये देखने में अच्छा तो लगता है लेकिन दिक्कत यह है कि अगर आपके छोटी kitchen में कर दिया तो आपके storage वैसी मर जाएगी इसके लिए मैं recommend करता हूँ कि आप हमेशा जो cabinet है वो पूरे उपर तक बनवाए उपर दगवान आने के दो option है या तो आपकी जो cabinet है उस च्छत तक जा रही है तो हमारी आपके उसको perceive करती है कि वो चीज़ बड़ी है जब आप ये cabinets बनवा रहे होंगे तो मैं आप छोटी से trick दे देता हूँ और trick यह है कि भलाई सारे के shutter है जो carcass है वो आप edge nature में बनवा बहुत अच्छा रहता है no doubt बिल्कुल बनवा सकते हो लेकिन sink का जो area उसके नीचे का जो carcass है जो उसके नीचे cabinet आएगा वो आप high density WPC बोर्ड में बनवाओ WPC का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसमें पानी का बिल्कुल कोई खत्रा नहीं है और दीमक तो लगती ही नहीं है in fact लगी ही नहीं सकते क्योंकि इसके अंदर होते है plastic के polymers अब आते हैं तीसरे rule पर तीसरा rule यह है कि आपको अपनी kitchen को seamless look देना है इसके लिए आपको handles को क हार निकलेंगे तो या तो आपको पूरी तरह handle है kitchen में जाना है जिसमें shutters में ही जगा बनाई जाती है जिसमें हार डाल के खोल सकते हैं अगर आपको handle लगवान है तो आपको J profile जिसको गोला भी कहा जते हैं वो लगवान है जो आपके shutter से उनके face में रहते हैं उनके face से भा अब बात करते हैं चौथे rule की चौथा rule है RO filters के बारे में अब filter हमारे kitchen में होता ही होता है और वो हम अकसर kitchen topper लगवा देते हैं वहाँ पर वह बहुत राम से डेर से 2 feet occupy कर देता है आपको वहाँ पर RO filter नहीं लगवाना है हाँ सुने में थोड़ा आजीब लग़ा होगा पर वैसे भी waste है वहाँ utilization हो जाते हैं वहाँ कुछ लगा सकते हैं दूसरा फाइद ही है कि kitchen के top का जो space है वो free हो गया वहाँ बाकिया हो के use कर सकते है filter वहाँ कुछ भी space occupy नहीं करेगा और तीसरा फाइदा यह है कि यह देखने बहुत सुन्दर लगता है जब sink के अंदर से एक 24,000 में आ जाएगा यह under counter वाले filter आपको बहुत राम से 200,000 के आसपास का खर्चा दे जाएगे लेकिन मान की चलिए कि totally worth it है बस अगर आप kitchen plan कर रहे हैं तो दो चीज़ को ध्यान रखिए कि sink के नीचे RO point देना ज़रूर ही है वो ज़रूर दीजे तब ही यह लग पाएगा आपको पाइब ले जाना पड़ेगा दूसरा हुआ electric point बे ज़रूर दे अदरवाइस अगें उपर से जब तार जाएगा देखने बहुत गंदा लगेगा इसलिए sink के नीचे इन दोनों का arrangement करके चले अब आते हैं पांचवे rule पर पांचवे rule है चिमनी के बारे में चिमनी म 90 cm में जाने की कोई ज़रूत नहीं है इससे आपको थोड़ा सा एक्सा storage space मिल जाएगा ओपरी cabinets में तो वहाँ उसका use कर सकते हैं अब जब आप यह चिमनी लेंगे वहाँ भी आपको दो option मिलेंगे पहला option होगा duck chimney दूसरा होगा duckless chimney अब इन दोने फरक क्या होता वो duck chimney का मतलब है normal chimney जिसमें pipe उपर से उठता है और वो कही exterior आपकी shaft हो या भार हो या वहाँ जाके लग जाता है कि आपका सारा दूहा भार फिक देता है इसके लिए अच्छी तो है efficient भी होती है लेकिन दिक्कत यह है कि इसके pipe के लिए space चाहिए होता है और space हमारी storage की space खा जा है वापस तो अगर आप decide करते हैं इन chimney के साथ जानेगा तो मैं पहले आपको दो चीज़े clear कर देता हूँ पहले तो यह यह चिमनी नॉर्मल चिमनी सो थोड़ी सी महेंगी ज़रूट पढ़ती है और दूसरे यह कि इसके अंदर जो filters लगे होता है वो हर 6-7 महीने में बेका करना जरूरी होता है यानि इन chimney के maintenance जादा होती है तो अगर आप अपनी chimney को पहले चोड़ा कर देते हो उसके बाद duct वाले चाहिए तो आपने space तो काफी सेव कर लिया लेकिन इसका इंडिमेरिट ही हो गया कि आपको धुआ लेनी capacity दे chimney की वह reduce हो गई यानि आपकी kitchen में थो अब बहुत compromise किया वो सारा compromise से एक अच्छा exhaust पूरा कर सकता है कोई दिखकत नहीं आएगी अब आते है अपने चटे rule पर जो है lighting के बार में और मेरी मानिए ये rule सबसे जादे important है important इसलिए क्योंकि अगर आपने ये अच्छे से कर लिया तो आपका आधी problem तो वैसी solve हो गई अब इस rule में आपको दो lighting का ध्यान रखना है सबसे पहले बात करते हैं अंडर counter lighting की जो आपके counter top के बिल्कुल उपर लगती है यहाँ पर light लगवानी बेहत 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 जरूरी है क्योंकि इस area में अगर light होगी तो आपका नीचे जो भी लगा है चलिए मान की चलिए आपन cabinet के नीचे लगा सकते हैं यह light आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है यह light आपको रोश्नी हो देगी लेकिन साथ ही साथ breakage create कर देगी जैसा आपको image में दिख रहा होगा यानि इस तरह के उल्टे यू बनाती ही चलेगी अब यह light देना ही हमारा मकसद नहीं है हमारा मकसद है आप बिल्कुल अंधिर हो जाएगा लेकिन कहीं जादा light काई come light काई come light यह एक pattern चलेगा देखने में अच्छा नहीं लगेगा और again breakage create करेगा यह भी आपको नहीं लेना है तो इसको भी आप out करिए जो चीज़ आपको लेनी है वो है profile light profile light को आप एक end से दूसरे end तक बिल identify light हैं जो आपको चुणनी है और यह आपको 120% लगवानी ही लगवानी है अब बात करते है ओपर की light के जो actual में पूरी kitchen को रोशनी से भर देगी यहाँ पर आप अगर फॉल्सी लिंग करवारे हो और ना भी करवारे हो तो normal panel light पे आप लगवाई सकते हैं लेकिन मेरी मानी ह तो आप track light लगवाई है जैसे आप screen पर देख पा रहे होंगे यह देखने पर तो बहुत अच्छी लगती है साथ ही में focus light फेकती है कई सारी जगा पर जो देखने बहुत अच्छा look create करती है यह इनकी रोशनी क्योंकि जादा होती है और एक focus होती है रोशनी यह जादा भी देते हैं दूसरा होता है hob in जिसके लिए आपको slab अपनी कटवानी पड़ती है और वो अंदर install होता है जैसा आप screen पर देख पा रहे होंगे आपको छोटी kitchen के cases में second वाला चुनना है एक तो देखने में बहुत सा modern लगता है आज कल बहुत जादा चल रहे है और दूसरा ही kitchen में वो भी नहीं चलेगा इसमें आपको एक technical चीज बता जेता हूँ वो यह कि जब भी आप market में gas stove लेने जाओगे तो आपको दो type ही मिल जाएंगे पहला वो होगा जिसमें उपर एक plate रखे होगी और आपको जो gas की flames है वो side में निकलेंगी वो आपको नहीं लेना है वो European concept है क्योंकि वह चीज़े इतनी जादा गरम नहीं करी जाती है light गरम की जाती है वह पूरों चल जाता है हमारे यहाँ पर अगर आपने वो ले लिया तो आपको चौक लगाने में आपके पसी ने छूट जाएंगे आप लगानी पाएंगे इसलिए आपको वो store लेना है जि इसमें कोई भी दिक्कत आई तो इसको repair करना मुश्किल होता है इसलिए जरूरी है कि आप अच्छी कंपनी जाते है ग्लैन वर्लपूल फैबर या वो कंपनी जो में लिखी आ रही है तो आप जा सकते हैं प्लीज किसी लोकल ब्राइड या unknown ब्राइड में बिल्कुल मत जा बस करना आपको यह है कि उपरी क्याबिनेट से लगबस चार इंच नीचे एक लकड़ी का पट्टा डलवालो जो एक तरहे का open shelf की तरहे काम करेगा और यह जाधा चौड़ा भी नहीं होना चाहिए एक बराबर नहीं होना चाहिए यह होना चाहिए जो दिवार से चार आपके शटर के अंदर का space occupy नहीं करेगा और यह जो चार इंच का space आपको मिला यह आसर में वैसे ज्यादा काम कर नहीं था कोई बीचीज इतनी बड़ी नहीं होती है कि जो केसमें टकराज है और अगर है भी तो क्योंकि हमने दिवार से सिर्फ चार इंच आगी इसको लिय है जहां पर आप चाकू, चम, चुरी, इस सब टांग सकते हो और देखने बहुत अच्छा लगएगा हाँ वहाँ आप हुक भी टांग सकते हो जहां सक्क्रीन पर देख रहे हो लेकिन मेरी मानिये तो आजकल मार्केट में इस तरह की magnetic चीज़े भी आ चुकी है जो आप सीध आप चाहे तो वहाँ से मंगा सकते हैं अच्छे भी हैं सस्ते भी हैं और सब मेरे द्वारा वेरिफाइड भी हैं टीसी ट्रिक आपको अपना नहीं है अपनी निचले कैबिनेट में निचले कैबिनेट में make sure कि corners पर आप magic corner 120 पसंद दे रहे हो वह एक ऐसा space होता है जो कभी कि bottle storage जरूर दे यह देखने में काफी sleek काफी slim लगते है ठोड़ा modernized look भी देती है और आपको storage की बहुत अच्छी एक option दे देता है जिसमें आप bottle सीदे सीदेर रख सकते हैं निचले कैबिनेट में आपको ये भी धियान रखना है कि आपके जो basket है वो बढ़ई steel की हो या फ जादा चीज़े साइस वाज़े ड्रॉल में आप डाल सकते हैं इनका भी link आपको Amazon का नीचे मिल जाएगा आप महाँ जाके इनको purchase कर सकते हो तो ये टी वो art trick जो आपना ली तो आपके kitchen भले ही छोटी हो कोई फरक ने पड़ता आपको storage मिल जाएगी आपको look भी मिल कमेंट में अपने doubt पूछने से पहले बिचल कुल भी हिचकेगा माँ क्योंकि आपको एक doubt कई हजार लों का doubt हो सकता है तो आपके पूछने के वज़े से और मेरे जवाब करने के वज़े से कई हजार लों का भला हो सकता है तो please जो भी doubt हो जैसे भी doubt हो comment में ज़रूर के साथ जहां मैं आपको बहुत सारा ग्यान दोगा बड़े ही simple शब्दों में और बड़े ही कम वक्त में तब तक के लिए good bye